Welcome to my YouTube channel mulk bhar K Sarkari Mulazmeen Pensioners और फैमिली Pensioners के लिए आज की ताज़ा तरीन अपडेट्स।
हाजिर हुए हैं आज की अहम तरीन अपडेट्स लेकर। तो नाज़रीन गिरामी, Federal Employees Benevolent and Group Insurance Funds Government of Pakistan Establishment Division का एक अहम तरीन सर्कुलर, अहम तरीन नोटिफिकेशन सामने आया है, जो कि 15 मार्च 2024 को जारी किया गया था। नाज़रीन गिरामी, इस नोटिफिकेशन का सब्जेक्ट है कि payment of welfare schemes, marriage grant, farewell grant, education stipend and fee reimbursement through direct credit system DCS। यानी कि नाज़रीन, जो वेलफेयर स्कीम है या जो मैरिज ग्रांट है, जो मैरिज ग्रांट sarkarimulazmeen को दी जाती है या sarkarimulazmeen के बच्चों का जो फ़ंड दिया जाता है, तलीमी वज़ाइफ दिए जाते हैं। तो नाज़रीन गिरामी, पहले इसका मैनुअल तरीका था, यानी कि पहले गवर्नमेंट जितने भी फ़ंड भेजती थी उसकी पेमेंट मुलाजिम की तरफ मैनुअल तरीके से आती थी। तो नाज़रीन गिरामी, अब गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने नोटिफिकेशन जारी किया है कि अब इस तरह की sarkarimulazmeen को जितनी भी ग्रांट दी जाएगी वो डायरेक्ट क्रेडिट सिस्टम के ज़रिए ही भेजी जाएगी। तो नाज़रीन गिरामी, सेम उसी तरह जैसे आपकी पेंशन या आपकी सैलरी बैंक अकाउंट में आती है, सेम टू सेम उसी तरह ये फंड्स भी आपके बैंक अकाउंट में ही आएंगे। तो नाज़रीन गिरामी, इसके साथ ही आज की दूसरी अहम तरीन अपडेट सामने आई है कि रमज़ान अल मुबारक में पहले हफ्ते महंगाई में एक इशारिया तीन पाँच फ़ीसद इजाफा। महंगाई की सालाना शरह बत्तीस इशारिया एट नाइन फ़ीसद तक पहुँच गई है। सब्ज़ी फ्रूट गरीब की दस्तरस से बाहर। तफसीलात के मुताबिक मुर्गी की कीमतों को भी पर लग गए। गुज़श्ता साल की निस्बत आटा बावन फ़ीसद तक महंगा हुआ। तफसीलात के मुताबिक रमज़ान अल मुबारक के पहले हफ्ते में महंगाई एक इशारिया तीन पाँच फ़ीसद इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। वफाकी इदारा शुमारियात के रिपोर्ट के मुताबिक गुज़श्ता हफ्ते अठारह अशिया ज़रूरिया की कीमतों में इजाफा हुआ है। नाज़रीन गिरामी, इसी तरह अगर पिछले हफ्ते की बात करें तो पिछले हफ्ते की निस्बत केले इस हफ्ते में बाईस फ़ीसद तक महंगे हुए हैं, जबकि टमाटर भी बाईस फ़ीसद और अंडे सात फ़ीसद महंगे हुए हैं। और इसके साथ अगर प्याज की बात करें तो प्याज छः फ़ीसद तक महंगे हुए हैं और इसी तरह लहसुन, मटन, बीफ और मुर्गी की कीमतों को भी पर लग गए हैं। रिपोर्ट के मुताबिक महंगाई की सालाना शरह बत्तीस इशारिया एट नाइन फ़ीसद तक पहुंच गई है, जबकि एक साल में लहसुन की कीमत साठ फ़ीसद तक बढ़ी है। तो नाज़रीन गिरामी, सालाना बुनियाद पर अगर टमाटर की बात करें तो टमाटर एक सौ पचासी फ़ीसद तक, जबकि प्याज नब्बे फ़ीसद तक महंगे हुए हैं। और गुज़श्ता माली साल की निस्बत गंदम का आटा बावन फ़ीसद तक महंगा हुआ है, जबकि गुड़ इकतालीस फ़ीसद, चीनी के दाम में सैंतीस फ़ीसद और एक साल में नमक पैंतीस फ़ीसद तक इजाफा किया गया है, जबकि जूते तिरावन फ़ीसद तक महंगे हुए हैं। एलपीजी, सिगरेट और कपड़े भी महंगे हुए हैं, जबकि गुज़श्ता साल की निस्बत गैस की कीमतों में पाँच सौ सत्तर फ़ीसद, फाइव सेवेंटी फ़ीसद तक इजाफा रिकॉर्ड किया गया है, जबकि पिछले साल की निस्बत गंदम का आटा बावन फ़ीसद तक महंगा हुआ है और एक साल में नमक की कीमत में पैंतीस फ़ीसद तक इजाफा किया गया है, जो कि सरासर ज़्यादती है।
और बेसिक ज़रूरियात की चीज़ें ही गरीब की दस्तरस से बाहर होती जा रही हैं।